नमस्कार, Physically Fit, Mentally Hit program में आपका स्वागत है। वेल, ये एक सीरीज है जो कि health रिलेटेड है। हम अलग-अलग टॉपिक्स पर बात कर रहे हैं इस सीरीज में। रिसेंटली हमने बात की थी आई केयर के बारे में, स्किन केयर के बारे में, और आज भी एक ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं heart health के बारे में और इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में है Dr. Saket Goyal. सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर के बारे में बताएं तो सर एमबीबीएस है, एमडी, डीएम है एंड साथ ही, uh, he is a senior heart specialist and convener of Heart Wise. Sir, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you, thank
uh, sir, heart health जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्पेशली इस समय पर।
you. Hmm,
एंड सर के बारे में बताया तो कोटा में अगर if we talk about cardio, cardiologist so he is a well known face and well known name. तो सर, heart की बात करें, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक हो गया है आज के समय में।
right.
अपने आसपास देखिए, as a specialist, as a senior heart specialist, आपको क्या लगता है आसपास बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे हैं क्या, या हमें ही सुनने में आता है?
Hmm, नहीं, डेफिनेटली अगर हम कुछ पिछले कुछ दशकों की बात करें तो heart disease बढ़ती हुई देखी है। मैंने खुद ने अपने कैरियर में बढ़ती हुई देखी है।
जी। जी।
पहले जितना परसेंटेज था वो बढ़ा है, साथ ही जो एज ऑफ हार्ट अटैक है वो कम हुई है।
जी।
और शायद यही वजह है कि आज जो पैनिक है समाज में हार्ट अटैक्स को लेके, वो इसी वजह से है कि कम उम्र में हेल्दी लोग भी हार्ट अटैक का शिकार हो रहे हैं। तो सबके मन में एक भय सा है कि कहीं मैं तो नहीं, कोई मेरा संबंधी तो नहीं।
जी। जी।
तो वो पैनिक डेफिनेटली क्रिएट हुआ है। और पिछले दो दशकों में अगर माने तो almost sixty percent increase in heart attacks हमने देखा है।
That's huge.
और एज ऑफ हार्ट अटैक्स भी almost ten to fifteen years compare to our western counterparts. अगर हम इंडिया में देखें तो दस से पंद्रह साल पहले इंडिया में किसी भी एवरेज एज जो होती है हार्ट अटैक की, वो काफ़ी कम हो गई है।
जी। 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 अ, सर, पहले इतना कॉन्स्टेंटली सुनने में नहीं आता था कि अ, कम एज के लोगों में भी हार्ट अटैक्स आ रहे हैं, देखने को मिल रहा है, सुनने को, पढ़ने को मिल रहा है।
राइट, राइट, या
और री-, रिसेंट टाइम में ये बहुत ज़्यादा, तो कहीं ना कहीं लाइफस्टाइल भी one of the reason.
definite lifestyle. Actually as Indians we are genetically prone for heart disease. ये माना जाता है कि जो भी इंडियन है वो संसार में किसी भी और प्रजाति के बनिस्बत ज़्यादा रिस्क पे होता है heart disease के लिए, है ना।
Okay.
इवन यूएस में तो एक कैडी स्टडी है, coronary artery disease in Indians, उस पर वो स्टडी करना चाहते हैं कि इंडियंस में इतनी heart disease क्यों है।
जी। जी। जी।
सो, वो जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन हमारे अंदर में है और उसके ऊपर एडेड हमारी लाइफस्टाइल जो अब चेंज हो गई है, plus the added stress and the pressure of whatever careers and जो आप डेली डेली लाइफ डेली आप लिविंग में कर रहे हैं, चाहे वो आप कैरियर के शुरुआत में हैं या कैरियर के अंत में है, एक प्रेशर सा बना हुआ है सोसाइटी में।
जी। ji. ji. हाँ जी, बिल्कुल। जी। जी, बिल्कुल।
तो उन दोनों फैक्टर्स जेनेटिक प्लस एनवायरमेंटल, इनको मिला के हम जो एक एक्सेलरेशन देख रहे हैं हार्ट अटैक्स का, वो अब सामने आ रहा है।
ओके। जी। तो आपने बहुत ही अच्छे टॉपिक पे पिन पॉइंट किया है, स्ट्रेस की बात कर रहे हैं।
या
Sir, Physically Fit, Mentally Hit program की शुरुआत ही की गई थी स्पेशली स्टूडेंट्स के लिए एज वेल एज फैकल्टी और सभी के लिए इन जनरल।
राइट,
बट, बहुत ज़्यादा फोकस था स्टूडेंट्स पर, तो क्योंकि उनको ऑलराउंड डेवलपमेंट भी करना है, पढ़ाई भी करनी है, स्ट्रेस आज के टाइम में आसपास ज़्यादा देखने को मिल रहा है।
Right right
तो सर अ, हमने आमतौर पर देखा है, जो मेरा अगला सवाल है वो स्पेसिफिकली स्टूडेंट्स के लिए है।
right
एग्ज़ाम के टाइम पे बहुत स्ट्रेस रहता है और हार्ट रेट भी बढ़ जाता है बच्चों, आम अमूमन देखने में आया है, बोलते कि बहुत तेज़ हो गई है मेरी हार्ट रेट।
जी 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 या
तो वो ऐसा क्यों होता है और इससे बचें कैसे, क्या इस टाइम पे करें?
देखिए, सबसे पहले तो इम्पोर्टेंस में यही है कि बी प्रिपेयर फॉर एग्ज़ाम। जो अनप्रिपेयर्ड होगा या जो इसके लिए फेमिलियर नहीं होगा उसकी हार्ट रेट ज़्यादा बढ़ेगी, उसको घबराहट ज़्यादा होगी।
जी जी। ओके ओके।
तो इसमें जैसे हमारे पास एक शेड्यूल है, जैसे हमारी ALLEN की बात करें तो एक रेगुलर टेस्ट का शेड्यूल है, वीकली शेड्यूल्स हैं, जिसमें we prepare the student for that kind of exposure जो कि उसको एग्जाम में मिलता है।
जी।
अब एग्जैक्टली उसी एनवायरनमेंट में जब वो साल में बीस बार पच्चीस बार उसको फेस कर चुका होता है तो उसको फाइनल डे पे ये चीज़ कम महसूस होती है।
जी।
और इसके लिए जो हमारे कोचेज़ होते हैं, जो मेंटर्स होते हैं, वो भी बच्चों को गाइड करते हैं कि किस प्रकार से उन इवेंट्स को फेस करना है।
जी।
And of course the best method is to be be prepared for the exam.
प्रिपेयर। हाँ सर, ये बहुत अच्छा पॉइंट आपने निकाला। ये केवल स्टूडेंट्स के लिए नहीं, किसी के लिए भी।
Right,
अगर आप प्रिपेयर्ड है तो आप लेस स्ट्रेस्ड होते हैं।
definitely,
तो कुछ भी कर रहे हैं लाइफ में तो आपका वेल प्रिपेयर्ड होना, if you are preparing for any kind of exam.
you practice it a lot and on the final day you don't feel it.
Okay okay.
Yeah,
Sports के लिए भी ये यूज़ किया जाता है टेक्निक कि you bleed more at the preparation than on the ground.
yeah, right, right.
तो करेक्ट। और सर एक और चीज़ हमने बहुत अमूमन सुना है, हमारे पेरेंट्स भी कहते हैं कि जब आप बहुत स्ट्रेस में हैं कि लंबी गहरी सांस लो, तो ये क्या does that work on physical और मेंटल लेवल, ये कैसे वर्क करता है?
हाँ, लंबी सांस का डेफिनेटली एक साइंटिफिक एविडेंस है और ये देखा जाता है कि जब भी हम स्ट्रेस में होते हैं तो एक डीप साइंग जो होती है, तो अगर हम फिजियोलॉजिकली बात करें तो नॉर्मली हम जब भी स्ट्रेस में होते हैं तो हमारी बॉडी का सिंपैथेटिक सिस्टम ओवर एक्टिव होता है।
जी। जी।
एंड लंबी जब हम सांस लेते हैं तो पैरासिम्पैथेटिक वेगस नर्व होती है, वो स्टिमुलेट होती है, तो उससे आपकी हार्ट रेट भी कम होती है, ब्लड प्रेशर भी कम होता है, मेंटल कामिंग भी होती है, एंड इवन मसल्स भी आपके रिलैक्स होते हैं।
Okay. ओके.
इवन अगर हम योग की बात करें तो सुदर्शन क्रिया होती है, it is all about breathing.
Okay. Okay.
हम प्राणायाम की बात करते हैं, it is all about breathing. तो जब भी आप डीप ब्रीदिंग प्रैक्टिस करते हैं तो तो ऑफकोर्स आप अपनी बॉडी को हेल्प करते ही हैं, लेकिन ऐसी किसी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में भी जब आप दो पांच लंबे लंबे सांस लेते हैं, you can just put a hand on your heart and say all is well.
Okay. जी। जी। जी।
तो ऑल इज़ वेल वाली बात होती है, आप दो चार लंबे सांस लें and you can say to yourself all is well.
हाँ, बिल्कुल।
So काफ़ी हेल्प मिलती है।
Okay. Okay sir, since we are talking about exercise, breathing, तो बात करते हैं अब एक्सरसाइज की कि बच्चों को कितना फिजिकली एक्टिव रहें, कितना एक्सरसाइजेस करें ताकि उनका जो heart की health है वो प्रॉपर रहे, इन-, इंटैक्ट रहे?
राइट, राइट। हाँ, हम सब जानते हैं कि बच्चों को काफ़ी टाइम कमिट करना पड़ता है अपनी पढ़ाई के लिए और एग्जामिनेशंस के लिए।
जी।
तो इसी टाइम के दौरान ही देखिए 24 घंटे आपको मिलेंगे, इसी में आपको पढ़ना भी है, इसमें फिट भी रहना है, because the time for prevention is right now. हम ये नहीं सोच सकते कि जब हम बड़े हो जाएंगे, सेटल हो जाएंगे, because हम सेटल तो ऑफकोर्स कभी नहीं हो पाते हैं।
जी।
सो, अभी भी आप जिस भी स्टेज पे हैं, जिस भी एज पे हैं, आपको उसमें कमिश्नरेट एक्सरसाइज आपको करनी है।
जी।
और बच्चों के लिए हम यही कहते हैं कि आप अपनी वॉक्स जारी रखें। जब आप इंस्टीट्यूट जाते हैं, try to take the stairs, ज़्यादा बच्चे स्टेयर्स लेते ही हैं, walk to your institute and of course every hour walk for two to three minutes.
जी। जी।
जो बच्चे प्रोलॉन्ग सिटिंग करते हैं, दिन भर बैठे रहते हैं, उनको मैं ये कहता हूँ कि आप हर घंटे दो से तीन मिनट उठ के चलें।
जी। Okay. Okay.
Try to do some yoga, थोड़ी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं, थोड़े से प्राणायाम कर सकते हैं, because that will give you physical fitness also and mental peace also, and your ability to, to concentrate also increases when you do pranayama.
Okay. Okay.
तो टाइम निकाल के थोड़ा सा प्राणायाम कर सकते हैं एंड प्लस अपनी बॉडी को स्ट्रेच करने के लिए, because yoga is something which gives you strength, stamina and strength and speed.
Okay.
तो स्ट्रेंथ, स्टैमिना, स्पीड तीनों का एक कॉम्बिनेशन होता है योग, वो आप ज़रूर करें।
जी।
And plus walk two to two to three minutes every hour.
Okay. Every hour.
Yeah
और सर, आ, बात हुई एक्सरसाइज की, साथ में कुछ बच्चे ऐसे हैं जो आपको देख रहे हैं अभी, वो कहीं पे भी बैठे हो सकते हैं, हाँ, across the world, across India, जो कि स्पोर्ट्स में भी है साइमल्टेनियसली, वो स्टडीज़ भी कर रहे हैं लेकिन स्पोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है उनकी लाइफ का।
right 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 हाँ राइट।
तो अपना स्टेमिना बढ़ाने के लिए वो कौन-कौन सी एक्सरसाइजेस करें और heart को भी एट द सेम टाइम उसका भी ध्यान रखें?
देखिए स्पोर्ट्स का अपना एक बहुत बड़ा बेनिफिट होता है कि बिकॉज स्पोर्ट्स में आपको एक टीम वर्क मिलता है and you learn to lose, that is very important.
बिल्कुल,
So one important thing that a child should learn, a student should learn is to lose, क्योंकि you have to face exams also, you have to face career also.
of course, Right,
तो आप हारना सीख जाते हैं, आपको टीम वर्क, अपने साथी की हेल्प करना आता है।
जी, बिल्कुल,
एंड प्लस फिजिकली बात करें तो आपको strength, stamina and second balance, balancing is very important.
right,
तो कोई भी स्पोर्ट आप खेलते हैं तो आपका बॉडी का बैलेंसिंग की प्रैक्टिस होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी,
So always try to keep up at least whatever sports, any sport you can play, you can play football, badminton, tennis, whatever you play, just continue playing till of course the last weeks of your exams.
okay,
और आगे भी लाइफ में आप अगर आपको स्पोर्ट खेलते हैं तो आपको फिजिकली फिट रहने में बहुत ज़्यादा सहायता मिलती है।
जी। अ, सर, सोशल मीडिया पे हम लोग कॉन्स्टेंटली देखते हैं younger kids are getting into gyms and all, so आप, अ, क्या सजेस्ट करेंगे बच्चों को?
Right
Is it healthy for them to take up the gym और उनको कोई और, जिस तरह से आपने बाकी एक्सरसाइजेस भी बताई?
राइट। छोटे बच्चों को मैं नॉर्मली जिम डिस्करेज करता हूँ बिकॉज अभी you are still in the growing age, आपके जो जॉइंट्स होते हैं, कार्टिलेज होते हैं, वो स्टिल अभी बढ़ भी रहे हैं, उनका पूरा फ्यूजन नहीं हुआ है।
जी। ओके। जी।
तो sometimes wrong gymming can of course even decrease your height because you can cause injuries in the joints, in the ligaments, in the tendons, and uh, you can suddenly stop growing if you have a wrong wrong injury.
Okay. Right. Okay.
तो अभी भी इनकी बोन्स में जो ओसिफिकेशन होता है कंप्लीट नहीं होता है।
Okay.
So the wrong type of exercise can of course cause more damage at this age.
Right.
And body weight exercise, जैसे हमने बात की रेगुलर वॉकिंग की, योग की, साथ में you can do any body weight exercise.
जी। जी।
आप प्लैंक्स कर सकते हैं, आप स्ट्रेंथ एक्सरसाइज कर सकते हैं, हल्के वेट्स कर सकते हैं, but they should not go for intensive gymming at least at young age, unless you are professionally going into some sports activity.
जी। Okay. okay. Okay.
You should not go for gymming at a younger age.
Okay. और सर क्या आइडियल एज रहेगी जो बच्चे अभी मे भी हो सकता है उस एज के एज पे हों, पहुँच रहे हों आगे, तो वो कौन कब स्टार्ट कर सकते हैं gym?
There is no exact age for gymming. आप जिम जल्दी भी कर सकते हैं, लेकिन यंग स्टूडेंट्स को at least less than the age of 18, I don't advise that they lift heavy weights, they do very intensive exercises.
But not at the जी। अब ji. Okay.
At least no gymming. You can do body weight exercise, you can do running, but don't do excessive, uh, जो आइसोटोनिक एक्सरसाइज होती हैं वो हमें नहीं करनी चाहिए।
जी। सर ये तो बात हुई फिजिकल फिटनेस की और एक्सरसाइजेस की, आ, साथ में ब्रीदिंग टेक्निक्स पर हमने एट लेंथ बात की।
राइट,
सर इसके साथ में एक डाइट भी बहुत बड़ा हिस्सा रहता है, तो अपने heart को हेल्दी रखने के लिए स्टूडेंट्स क्या डाइट लें, किस तरह का उनका होना चाहिए शेड्यूल?
राइट। या इसमें दो प्रॉब्लम आती है। पहली बात तो बच्चे मानते ही नहीं हैं कि उनको कुछ प्रिकॉशन रखना है, क्योंकि ये सब बातें उनको लगता है बड़ों की बातें हैं।
जी।
जब हम डायबिटीज़ की बात करते हैं, हार्ट की डिजीज़ की बात करते हैं, बच्चों को लगता है तो बड़ों की बातें हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि right in early childhood you have to adopt a healthy diet, क्योंकि the disease starts at this age.
जी।
Of course it manifests at the age of 40-50, लेकिन it starts at this age.
Right. Right. Okay.
Whatever deposition occurs it starts at this age. तो आपको अभी से हेल्दी डाइट का ख्याल रखना है।
Okay.
Now the problem with children is कि जो लोग बाहर आके रह रहे हैं, जो लोग हॉस्टल्स में रह रहे हैं, तो to get that kind of diet जो हमें घर का खाना मिलता है उसमें जो भी हम बेस्ट एडजस्ट कर सकते हैं, लाइक जो बेसिक फूड पिरामिड है, that the base of your diet should be most of vegetables and fruits, and then some amounts of cereals and very little amount of sugars and oils.
जी। ओके। जी। okay. Okay.
Now our society is such कि हम जब भी बाहर निकलते हैं तो नाश्ते में सबसे पहले हमें कचौरी और जलेबी मिलती है।
जी।
So we have to find out कि इन बच्चों के लिए हमारे पास क्या उपाय हैं जो कि ये हेल्दी डाइट अपनाएं। और बच्चों को खुद को मोटिवेट रखना पड़ता चाहिए कि जैसे ज़्यादा फास्ट फूड का कंजम्पशन है या ज़्यादा सॉफ्ट ड्रिंक्स का कंजम्पशन है।
ओके।
जब मैं सॉफ्ट ड्रिंक्स की बात करता हूँ, मैं हमेशा कहता हूँ कि सबसे ज़्यादा अगर कोई कारण बीमारी का है संसार में तो वो सॉफ्ट ड्रिंक्स है, because it is just plain sugar, it is no, no nutrition, all calorie.
जी। ji. Okay.
So you should try to come out of this kind of fats, जो फैटी फूड्स का है, फास्ट फूड्स का है, सॉफ्ट ड्रिंक्स का है, उससे बाहर आना है। और आपके जो डाइट का बेस है that should be green vegetables, salads and fruits, and then some amount of cereals and very very little amount of oil and sugar.
Okay, okay.
ये अभी से अडॉप्ट कर लें, इसकी कोई एज नहीं है।
Okay. And sir, um, diet में ही there is one more addition जो कि अभी रिसेंट टाइम्स में बहुत ज़्यादा लोग बात करते हैं, स्पेशली, uh, स्कूल्स कॉलेजेस में भी प्रोटीन को लेके।
राइट, राइट,
पहले जनरली हम ले रहे थे but there was not much talk about कि प्रोटीन पाउडर लेना है, प्रोटीन, तो व्हाट डू यू सजेस्ट कि कितनी मात्रा होनी चाहिए स्टूडेंट्स को?
राइट, राइट। देखिए, नॉर्मली, अ, प्रोटीन पाउडर्स की एक प्रॉब्लम यह है कि कई सारे जो जिम सप्लीमेंट्स हैं उसमें यू नेवर नो कि किस सप्लीमेंट में कौन सा एनाबॉलिक स्टेरॉइड एडेड है। तो that is one very big problem जो आजकल सप्लीमेंट्स के अंदर है। स्पेशली जो बच्चे जिम जाते हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा कई बार एनावार टैबलेट्स हैं या different kind of anabolic steroids हैं वो एडेड होते हैं। तो एक तो उस टाइप के सप्लीमेंट्स अवॉइड करने हैं।
जी।
If you are into heavy gymming, जो मैं बच्चों को एडवाइज ही नहीं करता हूँ, फिर भी कोई ओल्डर चाइल्ड है more than the age of 20 है जो कि हैवी जिमिंग कर रहा है, वो प्रोटीन सप्लीमेंट में नेचुरल सप्लीमेंट्स वे प्रोटीन्स ले सकता है, but still having a proper natural source of protein.
ओके। Okay.
अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आपके पास एग है, चिकन है, फिश है, दीज हेल्दी प्रोटीन्स। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो बहुत सारे आपके पास राजमा, चना, अंकुरित सोयाबीन एंड ड्राई फ्रूट्स, बादाम, अखरोट, ये बहुत अच्छे सोर्स हैं प्रोटीन के, ये आप ले सकते हैं।
जी।
अल्टीमेटली ये ध्यान रखिए कि घोड़ा क्या खाता है, है ना। घोड़ा कोई सप्लीमेंट, वो घास खाता है।
जी।
तो हमारी बॉडी में एक असीमित क्षमता होती है हमारी बॉडी की नीड को पूरा करने की।
बिल्कुल।
हमारी सब साइंस के स्टूडेंट्स हैं, हम जानते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस के बारे में, प्रोटीन जेनेसिस के बारे में। सो हमारी बॉडी जो भी हमारी नीड होती है अकॉर्डिंगली सिंथेसाइज कर लेती है।
Okay.
So don't try to go for fat foods, try to go for natural supplements जो अवेलेबल हैं डाइट में।
ओके सर, ये डाइट की बात हुई, एक्सरसाइजेस की बात हुई और स्ट्रेस को किस तरह से प्रिपेयर ज़्यादा अच्छे से करें ताकि आपको स्ट्रेस ना हो, ये बात हुई। अगर इस इतनी कॉन्वर्सेशन को कंक्लूड करें, एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसके बारे में specialist like you always talk about it, sleep. कितने आवर्स का होना चाहिए और स्लीप किस तरह का हो कि आप हेल्दी रहें हमेशा?
स्लीप के लिए सबका स्लीप साइकिल अलग होता है, लेकिन जो नेचुरल हमारा एक एनवायरनमेंट है, जो नेचुरल स्लीप हार्मोन्स हैं, जो मेलेटोनिन होता है, वो बॉडी में किस टाइम सिक्रेट होता है, तो एक नेचुरल स्लीप साइकिल नेचर ने हमें दिया है कि हर किसी को रात को छः से आठ घंटे सोना पड़ता है।
जी। जी। हम्म।
कोई बच्चा छः घंटे भी सोता है, more than eight is not required, but minimum six hours तो सबके लिए होना चाहिए।
जी। जी।
अब कई बच्चे होते हैं वो रात को पढ़ना चाहते हैं बिकॉज रात को there is no disturbance, but again that is the reason that we are sleeping at that time, क्योंकि स्लीप भी नॉन डिस्टर्ब होना चाहिए।
बिल्कुल। right. Okay, या बिल्कुल।
अगर आप रात को पढ़ाई कर रहे हैं और दिन में सो रहे हैं तो वो आपको सूट कर सकता है, but that is not natural.
Okay.
तो उसमें आपकी कंसंट्रेशन पावर जो होती है वो चेंज होती है। एंड ऑफकोर्स जब भी आपके एग्जाम डेज आएंगे, आपको एग्जाम तो दिन में ही देना है, तो आपको स्लीप साइकिल अकॉर्डिंगली अरेंज करना चाहिए कि आप नाइट आवर्स में अपनी स्लीप पूरा करें एंड मॉर्निंग आवर्स में जो आपका सबसे प्रोडक्टिव फेज है, जब आपको एग्जाम भी मॉर्निंग में देना है तो मॉर्निंग टाइम में आप ज़्यादा कंसंट्रेट करें पढ़ाई के ऊपर।
जी। जी। ओके।
But six to eight eight hours is the optimum time.
okay. Okay. चलिए सर, ये बहुत ही आपने अच्छे से हमें बताया diet to physical fitness to everything that one has to take care of. अंत में जो स्टूडेंट्स आपको देख रहे हैं स्पेशली और बाकी लोग, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे इसके माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से? एक जो लोग प्रिपेयर कर रहे हैं और एक वो लोग जो कि एज अ स्पेशलिस्ट आपको heart specialist देख रहे हैं।
Uh, मैं तो heart की बात करूँगा कि सब बच्चों को कि the time for prevention is now. Start your prevention for heart disease right now. Try to adopt, adopt a healthy diet, zero sugar, low fat diet, and try to exercise as much as possible. Try to incorporate some amount of walking every hour and try to do some amount of stretching and yoga daily. And that will help you not only to avoid heart disease, but also to concentrate better on your studies. Thank you so much.
Okay, thank you sir.
सो, आज Dr. Saket Goyal ने हमसे बात की heart health के बारे में और जल्द ही हम आपके लिए एक और प्रोग्राम, एक और वीडियो लेके आने वाले हैं। तो आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा Physically Fit, Mentally Hit, ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। आपका कोई क्वेश्चन हो, कुछ कहना चाहते हैं, Dr. Saket Goyal ने जो प्रोग्राम आज यहाँ पे किया उसके बारे में आपकी कोई राय है, फीडबैक है, ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। एक बार फिर से thank you so much.
Thank you so much. Thank you ma'am, thank you so much.
Thank you.